सम्मोद मां जातक सम्मोद मां जातक नंबर 33 जातक कताओं में आज की डेट में जो समाज एहंकार से बंदे हुए होते हैं उनका किस प्रकार नुक्सान होता है ये कहानी उसको बताती है एक चुड़ी मार होता है चड़ी मार मतलब चड़ियों को मार के चड़ियों को पकड़ कर बेच कर उसका जो आजिवी का है जो उसका रोजी रोटी है जो उसका घर का खर्च है वो चलता है वही उसका काम है तो ये जो चडी मार है ये बड़ा दिमाग का तेज है बड़ा बुद्धिबान है इसको पता है कि चडीयों को कैसे पकड़ना है तो ये पहले उनकी भासा समझता है उनकी भासा को पड़ता है उनकी भासा की जानकरी लेता है फिर उनकी भासा पकड़के चडियों की भासा समझता है कि चडिया क्या बोल रही है क्या कर रही है चडियाओं की भासा समझने के बाद में फिर वो चडियाओं की बोली में बात करता है और चडियाओं को भरम में अंद्विस्वास में डालके चडियाओं के बीच में रहकर उनके पेड़ों के बीच में रहकर उनको बलाता है खटा करता है उनको लालच देता है उनको दाने का खाने का पूरी सबजी का लालच खाने का लालच पानी का लालच पैसे का लालच सरा वालच का दाना चुकने के लिए आती हैं तो वो ऊपर से जाल फेंकता है और जाल में चडिया फच जाती है। फिर वो चडियाओं को सब ले के जाता है और शहर में जाके उनको बेच देता है। और दिन दूनी रात तक की करता हुआ, माला माल होता हुआ, वो घर और महल चोवारे बना लेता है। चड़ियाओं में एक बहुत समझदार चड़िया थी, जो बहुत जादा जानकार थी, उसने सबी चड़ियाओं को इखटा किया और उनसे कहा कि देखो तुम सब मारे जाओगे। जाना और जाल को ले जाके, जो बेरियों की जाड़ी होती है, उस जाड़ी पर टांग देना, जाल उपर टांग जाएगा, आप नीचे से रह जाओगी, फिर अपना सर निकाल के वहाँ से उड़ जाना, जब भी जाल वो फैला है, चड़ियों ने उसकी बात मानी, चड़ि जाल को लेके उड़ गई, और बेरी के पेड़ पर जाके उसने, उन्होंने सबने जाल को एक तरह से उतनी, और वहाँ से अपने गरत निकाल गए, अपने अपने गहुंसलों में बापिस आ लियों, जो चड़ि मार था, वो पीछे दोड़ता दोड़ता गया, और वहाँ ज कि उसने देखा कि खाली जाल है, जाल को बेरियों से निकालने में वो लहुलियान हो गया, परिशान हो गया, उसका दिन खराब हो गया, वो घर बापس آया खालियात और अब उसका रोज का यही दिंचर्या हो गई, कि उसके हाथ कुछ ना लगे, और वो रोज जाल को काटो से निकाले और रोज लहुलवान हो जाए उसकी खराब होने लगी उसके जो घर में उसकी पत्नी थी उसने कहा क्या बात है क्या किसी दूसरे का घर पाल ले हो कहीं और आपका चक्रट चल रहा है जो आजकर घर में पैशे ले लेकर नहीं आते है उस चड़ी बानने कहा कि मैं क पूट डालने कोचिस कर रहा हूँ, जब इनमें फूट पड़ जाएगी, तो इनमें एहंकार आजाएगा, एहंकार आने के बाद में फिर ये मेरा जाल नहीं लेके उड़ पाएंगी, ये आपस में ही लड़ेंगी, और मैंने फिर दुवारा से पकड़ लोगा, उसने वहाँ चड़ियों की आवाज वो जानता था, एक चड़ी दूसरी की चड़ी के उपर से कूद के दाना खाने लगी, तो उसने चड़ियों की आवाज में ऐसा ब्रहम पैदा किया, कि जो चड़ी कूदी है जिसके उपर से, उसने कहा कि तू मेरे उपर से क्यों कूदी, और क्या त पैता हो गया और उन दोनों के जो पूर्टर थे वो दोनों तरफ में आगे है खेमा जो था चुडियाओं का दो भागों में बट गया, उनमें आपस में लड़ाई होने लगी, चुडियाओं ने जाल फैका और चुडियाओं को पकड़ लिया, चुडियाओं अपने जगड़े में ऐसी उलजी हुई थी, कि उन्होंने ये सोचा कि हम क्यों उड़ाएं, ये ज़्यादा बनती है, ये ज़्यादा बनता है, तो ये उड़ाएं, दोनों आपस में उलजी रहीं, और चुडि मार उनको एक खटा करके वाजार में ले जाके बेजने दिया, एक छोटी सी बात, एक छोटा सा एंकार जो चुडियाओं में आया, और एक जुटा एंकार जो उनके सत्तू ने पैदा किया, जो उनमें खुद भी नहीं था, उसकी वैसे उनके सारे के सारे चुडिया पकड़ी गई, और जो समझदार चुडिया थी, जिसने उनको पहले समझाय था, वो अपने समझदार साथियों को लेके उस जगे को छोड़के चली गई, ये जो जातक खता है, ये आपने बहुत जगे सुनी होगी, जहां छोटे से हिस्सा बताया जाता है, कि चिडियां सारे कबूतर सारे जाल को लेके एक साथ उड़ गई, और चिडी मार देखता रह गया, ये जातक खता वहीं से आई हुई है, यानि जो बॉद्धो की जातक खता है, ये धम जातक खता है, ये उनी मैसे कहानिया पूरी दुनिया में बनाई गई है, तो इस प्रकार वो जो चिडियां हैं, वो सारी की सारी फस गई, जो आज की तारिख में बहुत सारी जगे पूरी दुनिया में देखा जाता है, यही इस कता का सार है, अर्थ है, कि एहिंकार अगर करेंगे तो आप कितने भी हैं आप मारे जाएंगे धन्यवाद हमाद आप मारे आपर किःश्या हुआ सहे सिर्गा आपका श्व 280 एगम na करेंगे अगर को मारे जान चला हुआ ज बचू